Hey guys, my name is Abhishek Maurya. Today I will be discuss about bone. तो सबसे पहले हम जानेंगे कि व्हाट इज़ bone. Bone होती क्या है, बोन हमारे बॉडी में इम्पोर्टेंट क्या रखती है और ये कितने टाइप्स की होती है, आज हम उसके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले कुछ उसके इम्पोर्टेंट पॉइंट, उसके डिफिनीशंस देख लेते हैं। तो देखते हैं कि bone is a one third connective tissue, it is impregnate by with calcium salt which constitute the remaining two third part. कहने का मतलब यह है कि वन थर्ड कनेक्टिव टिश्यू, हमारी जो बोन होती है, बोन जो होती है one third connective tissue and two third calcium, calcium salt से, साल्ट से मिलके बनी हुई होती है। ठीक है, अब नंबर तो इसका पॉइंट, दूसरा पॉइंट होता है the in inorganic calcium salt make it hard and rigid. हमारी बोन में जो इनऑर्गेनिक कैल्शियम साल्ट होता है वो हमारी बोन को बहुत मजबूती प्रोवाइड करता है, बहुत मजबूत बनाता है। ठीक है, और फिर उसके बाद आता है if the organic tissue is removed by burning the bone crumbles into the small pieces. मतलब कि अगर हमारे बोन में जो इनऑर्गेनिक टिश्यू है, इनऑर्गेनिक टिश्यू बना है इनऑर्गेनिक कैल्शियम साल्ट से, अगर हम उस बर्निंग के थ्रू, उस बर्निंग के थ्रू उसको हम रिमूव कर देते हैं तो हमारी बोन जो होती है वो क्रैम्पलेस, मतलब छोटे-छोटे भागों में वो टूट जाएगी। उसके बाद ये हो गया बोन की हमारी डिफिनीशन। अब उसके बाद हम देखेंगे इसका फंक्शन क्या होता है। What is function of the bone? Function of the bone तो it is gives shape and support of the body. मतलब ये हमारी बॉडी को एक ढांचा, एक शेप प्रोवाइड करती है, जिसको कि हम skeletan system बोलते हैं। इस और दूसरा इसका फंक्शन जो होता है, these are provide surface for the attachment of the muscles, tendon and ligament. मतलब कि हमारी बोन की सरफेस जो होती है, सरफेस, उस पे हमारे जितने भी मसल्स होते हैं, जितने भी टेंडन्स होते हैं, लिगामेंट्स होते हैं, सारा कुछ हमारी बोन में बोन्स के सरफेस पे अटैच होते हैं। और नंबर तीन इसका फंक्शन होता है bone is also protect the brain and spinal cord, मतलब कि हम हमारी जो बोन होती है वो हमारे इंटरनल ऑर्गन, इंटरनल ऑर्गन में से उनमें से एक internal organ brain and spinal cord. और नंबर तीसरा होता है हार्ट, ठीक है। तो ये आल्सो प्रोटेक्ट, ये प्रोटेक्ट करता है हमारे ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड को। और फिर इसी में आ जाता है कि bone bone marrow manufactures blood cells, मतलब कि बोन मैरो जो होता है वो भी हमारी बॉडी, हमारे बोन के बोन में ही पाया जाता है, ठीक है, जिसका फॉर्मेशन ब्लड सेल्स, जो कि ब्लड सेल का फॉर्मेशन करता है। और अब बात आती है यहाँ पे कि हमारे बो, हमारे बोन में बोन मैरो कहाँ पाया जाता है, तो हमारी जितने भी हमारी लॉन्ग बोन होती हैं उनमें बीच वाले फैट, बीच, बीच वाले पार्ट में जिसको हम डायाफाइसिस बोलते हैं, डायाफाइसिस में हमारी मेडुलरी कैविटी होती है और उसी मेडुलरी कैविटी में हमारे बोन मैरो प्रेजेंट होते हैं। अभी तक हम देख रहे थे बोन और उसके फंक्शन। अब उसके बाद हम देखेंगे क्लासिफिकेशन, बोन को कितने भागों में हम क्लासिफाइड कर किए हैं, कितने भागों में क्लासिफाइड है। तो नंबर एक होता है according to shape, development classification, regional classification and structural classification. अब वन बाय वन इसको हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं according to shape and size, मतलब कि बोन के साइज और उसके आकार पे बोन कितने भागों में उसको डिवाइड किया गया है, मैं उसके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे कि लॉन्ग बोन, लॉन्ग बोन होती क्या है। ये जो होता है ये जित लंबी बोन, इसमें ये लंबी बोन होती है जिसमें कि ये एक डायाफाइसिस और दो मेट, दो एपिफाइसिस। एपिफाइसिस एंड जो होता है वो आर्टिकुलेट और स्मूथ होता है, और जो हमारा डायाफाइसिस, डायाफाइसिस जो होता है वो हमारा जो डायाफाइसिस होता है उसमें three border and three surface होते हैं। कोई भी बोन होती है, जितने भी लॉन्ग बोन हैं उनमें three border and three surface होते हैं। अब उसके बाद देख लेते हैं कि लॉन्ग बोन होती कौन-कौन सी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आ जाते हैं लॉन्ग बोन के भी टाइप्स हैं। तो न-, नंबर एक आ जाता है typical long bone. Typical long bone का एग्जाम्पल होता है अपर, अपर रीजन में, मतलब कि हाँ अपर पार्ट में, बॉडी के अपर पार्ट में तीन बोन आती हैं और लोअर पार्ट में तीन बोन आती है लॉन्ग बोन में। तो नंबर एक आ जाता है ह्यूमरस, मतलब कि आर्मी, आर्म की बोन, और रेडियस एंड अल्नर मतलब फोर आर्म की, आर्म की बोन, एंड फीमर हमारी थाई की बोन, और टीबिया एंड फिबुला मतलब हमारी लेग की बोन। ये सारी बोन जो हैं, ये छः बोन जो होती हैं ये लॉन्ग बोन होती हैं। अब उसके बाद में आ जाता है miniature over short long bone, मतलब कि लॉन्ग बोन तो होती हैं बट इसमें एक एपिफेसिस होता है, इसमें एक ही एपिफेसिस होता है। और एपिफेसिस अभी हमने पहले बताया, डिस्कस किए थे। एपिफेसिस का मतलब आर्टिकुलेट एंड स्मूथ, ये जो होता है इसको एपिफेसिस बोन बोलते हैं, एपिफेसिस एंड बोलते हैं, ठीक है। तब इसके भी पार्ट होते हैं, इसके पार्ट में तीन, इसके एग्जाम सॉरी इसके एग्जाम्पल कौन से कौन कौन से हैं, तो इसमें देख लीजिए मेटाकार्पल, हमारी फेलेंजियस एंड मेटाटार्सल। उसके बाद आ जाता है लॉन्ग बोन में ही आ जाता है modified long bone. Modified long bone का मतलब क्या है, मतलब कि लॉन्ग बोन तो होती है बट इसमें मेडुलरी कैविटी नहीं होती है, तो उसका एग्जाम्पल हो गया हमारा क्लाविकल। फिर उसके बाद आ जाता है अकॉर्डिंग टू शेप में ही आ जाता है नंबर दो शॉर्ट बोन। शॉर्ट बोन मतलब छोटी बोन, हमारी बॉडी की जो छोटी छोटी बोन होती हैं उसको हम शॉर्ट बोन में रखा गया है, जैसे कि यूजुअली कोवाइड एंड स्केफोइड। इसका एग्जाम्पल जो होता है टार्सल एंड कार्पल। टार्सल हमारे एंकल में पाया एंकल में पाया जाता है, जिसमें कि सेवन बोन होती हैं, एंड कार्पल, कार्पल जो होता है हमारे रिस्ट में पाया जाता है, मत इसमें एट बोन होती है, ये छोटी छोटी बोन होती हैं। फिर उसके बाद आ जाता है तीसरे नंबर पे फ्लैट बोन। फ्लैट बोन का मतलब क्या होता है, फ्लैट बोन इसके नाम से ही पता चल रहा है, फ्लैट, चपटा हुआ, ठीक है। तो जितने भी हमारी बॉडी की चिपटी बोन होती हैं, ठीक है, अब कोई भी चीज़ होता है उसमें अगर वो चपटा होता है तो उसमें एक सेलो टाइप, सेलो एक गड्ढे टाइप में उसका आकार होता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, resemble shallow plate and from boundaries contain body cavity, मतलब कि वो सेलो प्लेट जो होती है उसमें अगर कोई भी सेलो, कोई भी गड्ढा होता है तो उसमें बाउंड्री, बाउंड्री कंटेन हो जाती है, ठीक है, उसमें बाउंड्री आ जाती, बाउंड्री मिलती है, ठीक है। तो जैसे कि मान लीजिए स्कल, हमारे ब्रेन, हमारी उसकी स्कल बोन हो गई, स्कल बोन, स्कल बोन जो होती है वो उसमें कैविटी होती है, उस कैविटी में पाया जाता है ब्रेन। ब्रेन को वो also protect, also protect in the, also protect the brain, ये ब्रेन को प्रोटेक्ट करती है। हमारी स्कैपुला बोन हो गई, स्कैपुला बोन में भी, भी एक सेलो प्लेट होती है, सेलो प्लेट होती है जिसमें कि बाउंड थ्री बाउंड्रीज होती हैं, ठीक है। तो ये हमारी स्कैपुला बोन जो है इसमें अटैच होता है ribs and, ribs and sternum. अब फिर उसके बाद नंबर चार पे आ जाता है इरेगुलर, इरेगुलर बोन, ठीक है। इरेगुलर बोन इसके नाम से ही पता चल रहा है कि इरेगुलर मतलब कि जिसका कोई सेफ ना हो, ठीक है, उसको हम इरेगुलर बोन बोलते हैं। इरेगुलर बोन में सबसे मेन, सबसे मेन एग्जांपल होता है हमारी हिप बोन। हिप बोन हमारी बॉडी की सबसे लॉन्ग इरेगुलर बोन होती है, ठीक है। अब उसके बाद और फिर उसके बाद में हमारे स्फेनोइड हो गया, cervical of the vertebra, vertebra की सर्वाइ-, वर्टिब्रा की सर्वाइकल, सर्वाइकल बोन हो गई हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाता है हमारा, फिर उसके बाद आ जाता है हमारा न्यूमेटिक बोन। न्यूमेटिक बोन का मतलब क्या है? Containing irregular bone contain large air space line by the epithelium. मतलब कि इरेगुलर बोन में हमारे लार्ज एयर स्पेस मतलब कि लंबा एयर स्पेस प्रेजेंट होता है। जैसे कि हमारा एग्जाम्पल हो गया मैक्सिला और इसके नोइड। फिर उसके बाद आ जाता है हमारी नंबर पाँच सिसेमोइड बोन। सिसेमोइड बोन होती क्या है? सिसेमोइड बोन, सिसेमोइड बोन इसके नाम से ही इसका इसका अर्थ निकल रहा है। These are bony embedded in the tendon over joint capsule. मतलब कि हमारी बॉडी की ऐसी बोन जो कि हमारे टेंडन और जॉइंट कैप्सूल में धंसी हुई, एम्बेडेड मतलब धंसी हुई जो बोन होती हैं उसको हम सिसेमोइड बोन बोलते हैं। नंबर जैसे कि इसका एग्जांपल नंबर एक हो जाता है हमारी पटेला बोन, नी की हमारी पटेला बोन और pisiform, pisiform bone and rider bone. फिर उसके बाद आ जाता है एसेसरी बोन, ठीक है। एसेसरी बोन का मतलब क्या होता है? एसेसरी बोन ऐसी बोन जिसमें कि स्विचरिंग हमारी स्कल की बोन, जैसे, जैसे स्कल की हमारी जो बोन होती है वो स्विचर ऑफ स्कल, मतलब कि जहाँ पे स्विचर से एक बोन से दूसरी बोन स्विचरिंग करके मिली हुई होती है उसको हम एसेसरी बोन बोलते हैं। और lumbar ribs, cervical and cervical ribs. फिर उसके बाद आ जाता है नंबर दो डेवलपमेंट क्लासिफिकेशन, मतलब डेवलपमेंट classification के अनुसार इसमें तीन प्रकार से classification होते हैं। नंबर एक membrane bone, cartilage bone, membrano cartilaginous bone, मतलब कि मेम्ब्रेन बोन, और जिसको हम फर्स्ट वन बाय वन करके हम डिस्कस करेंगे। तो नंबर एक आ जाता है ओसी मेम्ब्रेन bone. Membrane bone क्या होती है, नाम से ही पता चल रहा है, मेम्ब्रेन bone मतलब कि मेम्ब्रेन से जो हमारी मेम्ब्रेन जो होती है उससे जो ओसीफाई हो रही है उस bone को हम मेम्ब्रेन bone बोलते हैं। जैसे कि उसका example, first of all example आ जाता है facial bone, frontal bone and हमारी पेराइटल bone, ठीक। और नंबर तीन, नंबर दो आ जाता है कार्ट कार्टिलेजियस bone, ठीक है। कार्टिलेजियस bone, इसका भी नाम से पता चला, ओसीफाई इन द कार्टिलेज, हमारी हमारी जितने भी कार्टिलेज से हमारी bone जो निकल नहीं ओसीफाई हो रही है उसको हम कार्टिलेजियस कार्टिलेजियस bone बोलते हैं। नंबर एक आ जाता है इसमें humerus bone, femur, vertebra, vertebra lumbar, ठीक है। और नंबर तीन पे आ जाता है कि मेम्ब्रेनो कार्टिलेजिनियस कार्टिलेजियस bone, मतलब कि मेम्ब्रेन और कार्टिलेज से मिलके दोनों से, मतलब आधा आधा मेम्ब्रेन और आधा कार्टिलेज, इन दोनों से मिलके जो bone बनी हुई होती है उसको हम मेम्ब्रेनो कार्टिलेजियस bone बोलते हैं। जैसे कि हमारी सर्वाइकल bone हो गई, मैंडिबल bone हो गई, ऑसिपिटल एंड टेम्पोरल। ओके दोस्तों, अब इसका नेक्स्ट पार्ट नेक्स्ट video में होगी। This is my first video. यदि आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करिएगा। अगर ना भी समझ में आए तो आया हो तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि हम और कोशिश करेंगे इसको इम्प्रूवमेंट करने की। Thank you.